Hey everyone, आज हम एक नया concept discuss करेंगे, जो कि one of the most important Greek है. यह option Greek अगर आपको नहीं पता, तो आपको options market में पैसा कमाना impossible हो जाएगा. इस वीडियो के द्वारा हम आपको यह बताएंगे कि options trading में इस Greek की क्या help हो सकती है. यह Greek काफी important है. इस option Greek का नाम है Delta. Delta measures a change in price of option with respect to change in the underline price. अगर हम हिंदी में discuss करें, तो options की जो price की जो change होगी, वो underline price पर dependent होती है. जैसे कि अगर आप Nifty की example लें, तो Nifty अगर 14,500 है आज, और अगर Nifty 14,500 से 100 points चेंज होता है, उपर जाता है 14,600 तक, तो option, call option की जो premium है, वो कितना रूपे से बढ़ेगी, वो measure करता है Delta. अभी, क्योंकि अगर हम options में trade करें और Delta की जानकारी ना लें, तो अगर हमारा view सही भी होगा market पर, तो हमें उतने पैसे नहीं मिलेंगे जितने हमें मिलने चाहिए. इसलिए, options trading करने से पहले, Delta की जानकारी रखनी जरूरी है. अभी, मैं आपको एक example दूँगा, जहां आपको idea लगेगी कि Delta कैसे use होता है. तो supposedly Nifty की 14,500 की call options आपने खरीदी है, जिसका Delta है 0.5, अगर Nifty 100 points की अप्मूँ देता है, तो आपका यह option purely on basis of Delta, 100 multiplied by 0.5, तो 50 points की अप्मूँ देगा. तो अगर आपको आशा है कि 100 points की Nifty की अप्मूँ में आपको 80 रूपिस की profit हो, और अगर आपने 14,500 की call option खरीदी है, तो उसमें आपको नहीं होगी, क्यूंकि उसका Delta 0.5 था. अगर आपको 80 points खरीए, तो आपको जो option strike जिसकी Delta 0.8 है, उसको खरीदनी पड़ेगी, तो उदारन के तौर पर 14,1200 की options जो है, उसकी Delta 0.8 रहेगी. तो instead of buying 14,500 की calls, आपको 14,200 की call खरीदनी चाहिए, जो आपको 80 points की अप्मूँ दे, अगर market में 100 points की तेजी आई तो. डेल्टा call और put के अलग-अलब होते हैं, call के डेल्टा positive में होते हैं, और put के डेल्टा negative में होते हैं, जो add the money strike है, उसके डेल्टा कभी भी 0.5 के आसपास ही over करते हैं, क्योंकि equal probability होती है कि option in the money या out of the money expire होगा. जो in the money options होते हैं, उसकी डेल्टा close to 1 होती है, तो अगर आप in the money call options की बात करें, at current market price of 14,500 in Nifty, अगर आप 14,000 की call options को देखें, तो उनका डेल्टा will be close to 1, इसका मतलब यह हो गया कि आप अगर 14,000 की call option खरिदते हैं, at 14,500 market price, आप एक future contract ही buy कर रहे हैं, क्योंकि future की जो moment होगी, वो same moment 14,000 की call options में आपको मिलेगी. और अगर आप deep out of the money options को buy करते हैं, तो उसकी delta सबसे lowest होती है, जितनी दूर आप strike price चुनोगे, उतनी delta कम रहेगी, इसका मतलब यह होगा कि वो strike price को in the money expire होने की probability सबसे कम रहेगी, तो अगर उधारन तोर पर मैं बात करूँ, तो 14,500 market चल रहा है, तो 15,000 call options की delta कभी भी 15,500 की call options की delta से ज़्यादा होगी, क्योंकि 15,000 आना ज्यादा probable है in comparison to 15,500 आना, तो जितनी आप दूर की strike price चुनोगे, उतनी आपकी probability of making money कम हो जाएगी, और क्योंकि delta उसका कम होगा, तो despite of a big up move, आपको उतनी profit नहीं मिलेगी, अगर जो up move आपके strike price चुनी हुई है, उसके नीचे आई तो, तो जैसे उधारन की तौर पर, अगर आप 14,500 की market पर trade कर रहे हैं अभी, और अगर आपने 15,500 के call options को खरीदा है, जिसकी delta 0.05 है, इसका मतलब यह होगा कि, हजार point की अगर movement आएगी nifty में, तो यह option आपका 50 रुपय से बढ़ सकता है, और अगर हजार point की movement नहीं आई, तो यह option out of the money ही expire हो जाएगा, और आपने जो premium pay किया होगा, वो zero हो जाएगा, अगर 500 point की movement आती है, तो अगर आप future खरीदते, तो आपको पूरे 500 point मिलते, पर क्यूंकि आपने deep out of the money call options को चुना था, तो उसमें आपको पैसे नहीं मिलेंगे, अगर during the expiry move आगई, तो based on delta, जो movement होगी option की उतने आपको पैसे मिलेंगे, तो overall यह ही कहना चाहूंगा, कि before doing your next FNO trade, you should always remember what the delta of that option is, higher the delta, higher the chance कि that option will expire in the money, lower the delta, lower the chance that option will expire in the money, hence when you are trading intraday or short term trade, always choose a delta of option between 0.4 to 0.7 so that if you get 100 to 150 points को in Nifty, at least you make 60 to 70 points in that particular option.